नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg. वृश्चिक राशि वालों, ये पाँच दिन आपके लिए, हालांकि इसमें से दो दिन भारी हैं, तीन दिन अच्छे हैं, पर एक दो तीन चार पाँच अप्रैल, ये पाँच दिनों का आपके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा। अभी नवरात्रा चल रहा है, लॉकडाउन भी है पूरी दुनिया में, तो ऐसे में आप वृश्चिक राशि वालों के जीवन में इस पाँच दिनों का फल कैसा रहने वाला है। देखिए, सबसे पहली बात तो चंद्रमा जब अष्टम भाव में रहेंगे, आपके जीवन में बस ये समझ लें कि परिवर्तन होगा, कुछ होगा या नहीं होगा, कोई भी चीज़ सही ढंग से नहीं होगा। हालांकि आप बिना किसी वजह के मानसिक टेंशन में भी आ सकते हैं, थोड़ी परेशानी आपको अनुभव हो सकती है, लेकिन आप की जो इमोशन है, आपकी जो भावना है, वो बहुत अच्छा है, क्योंकि हर किसी को आप समझ पा रहे हैं। हालांकि आपको शांति भी महसूस होगी, ज़रूरत भी है। थोड़ा सा योगाभ्यास करते रहें और इस समय जहाँ तक संभव हो तुलसी के पत्तों का सेवन करें। जीवन की तमाम समस्याओं को आसानी से सुलझाने के लिए योगाभ्यास ज़रूरी है, मेडिटेशन ज़रूरी है, क्योंकि इस समय थोड़ी सी मानसिक टेंशन आप पर दिखती है। हालांकि जब आप आपके चंद्रमा नवम भाव में जाएंगे, फिर आपके जीवन में आपकी किस्मत का, आपके भाग्य का सितारा चमकेगा, क्योंकि एक बार फिर से आपकी लाइफ में ढेर सारे अवसर आपको मिलेंगे, किस्मत का साथ मिलेगा और हर कोई आपके अपने हो या आपके कोई भी दोस्त हो, हर कोई आपका साथ दे रहा है, आपका सहयोग कर रहा है और इस समय आपको लाभ भी मिलेंगे। आप बिजनेसमैन हैं, अभी जो भी बिजनेस चले आ रहे हैं उसमें अगर आप काम करते हैं, आपका कुछ ऐसा बिजनेस है खाने पीने की चीज़ों का है, तो यकीन मानिए लाभ है। लेकिन आप ज़्यादा कॉन्फिडेंस में मत आइएगा और कभी-कभी आपको लगेगा जैसे आप में कॉन्फिडेंस है ही नहीं, कुछ चीज़ों को आप लगेगा जैसे बनते बनते बिगड़ रहे हैं, तो ऐसे में आपको इससे लॉस भी हो सकता है। तो चीज़ों को संभालें, बेहतर करें और अगर चीज़ों को टालना की जो आपके एक आदत है थोड़ा सा आगे बढ़ा देने की, आलस्य जैसी चीज़ें कभी-कभी हो जाती है, तो उनसे आपको बचना होगा। इसमें ऐसा करने से बचिए। और आपके स्वास्थ्य की बात करें तो थोड़ा सा खाने पीने का ख्याल रखें, क्योंकि अभी तो लॉकडाउन में आप घर के अंदर हैं तो टहलना चलना फिरना नहीं हो पाता है, तो ऐसे में आ, कुछ ऐसी चीज़ें जो गरिष्ठ भोजन होते हैं, ऐसी चीज़ों को खाने से बचिए। दूसरी तरफ हम अगर आपके लाभ लव लाइफ की बात करें तो आपके लिए बहुत खूबसूरत है, क्योंकि आपके लव लाइफ में सुकून है और जो वैवाहिक जीवन में है उनके लिए आप अपने दिल की बातें अपने जीवन साथी से कर सकते हैं, क्योंकि ऐसा करने से एक तो आपके दाम्पत्य जीवन में स्थिरता आ रही है, आप में प्रेम बढ़ रहा है, आप में सामंजस्य बढ़ रहा है, एक दूसरे को समझ पा रहे हैं, बहुत सारे नए अवसर भी मिल रहे हैं। तो दिल की बात कहने में झिझकना छोड़ दें, ये वक्त मिलकर आगे बढ़ने का है।
तो ओवरऑल आप अपने तरकीब से, अपने विचारों से अपने व्यवसाय को आगे बढ़ा सकते हैं और कोई भी झगड़ा झमेला झंझट जो होता है, वाद विवाद होते हैं, उससे आपको बचना चाहिए। व्यवसायी हैं तो व्यापार का आप बाजार का रुख देखें, फिर अधिक पैसे इन्वेस्ट करें, लालच मत कीजिएगा, नहीं तो लॉस होगा। करियर में अगर आपको लगे कि घर पर भी कुछ काम किए जा सकते हैं तो बेशक कीजिए। वैसे आपके कोई शत्रु हैं जो आपके बहुत करीबी हैं, तो ऐसे में हालांकि उनसे आपको हानि नहीं होगा, पर मुस्कुराकर बातें करने से तमाम लोग पिघलते भी हैं। जो विद्यार्थी हैं उनके लिए बेहतर वक्त है। और अगर हम आपके परिवार की बात करें तो यहाँ पर किसी भी तरह के वाद विवाद ना करें, बस प्रेम ढूंढें और प्रेम बांटें। कुल मिलाकर सुख धन सब कुछ मिलेगा, पर थोड़ा मेहनत है, दो दिन थोड़ी सी परेशानी है, तो उन दो दिनों में संभल कर रहें और जहाँ तक संभव हो हनुमान चालीसा पढ़कर दिन की शुरुआत करें। और फिर आप शाम के समय आप चाहें तो शुक्रदेव के मंत्र का जप कर सकते हैं या फिर कनक धारा स्त्रोत का पाठ भी कर सकते हैं, आपके लिए बढ़िया रहेगा। हम आपसे विदा लेते हैं। लाइफ से मैच करें तब लाइक कर सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव। धन्यवाद।